हाइट इंक्रीज के उपर वीडियो बनाने की बुहत सारी रिक्वेस्ट आ रही थी इसलिए मैंने सुचा कि एक हाइट इंक्रीज का एक छोटा सा वीडियो आप लोग के लिए बना दू वीडियो शुरू होने से पहले अगर आपनी इस चाइनल को सस्क्राइब नहीं किया त का देखोगे और अगर आपको कोई डाउट है तो उसका कमेंट कीजए आप लोग के कमेंट के उपर ही मैं वीडियो नेक्स्ट बनाता हूँ तो नीचे कमेंट की करते रहे ताकि मैं उसके उपर वीडियो बनाऊ चले चलते हाइट के उपर बाते करने से पहले मैं आप के मेरा है याथ के रहा है और फिर आपकी बॉड़ी के ऊपर अगर कोई डिपेंड नहीं होता है। किंवा इस मत्हों से लिके, हायट तो मेरी भी बहुत कम थी, अब, last year से मेरे हायटि अचानक से बढने लगी है, और उसी के बार में आप लोग को बताओ, किस तरीके से हायट ग्रोथ होती है, क्या क्या है, आपको हायट इंक्रीज में खाना चाहिए, आप लोग को खाना भी चाहिए, और थोड़ चालए आप नहीं खाएंगे इस बात का ध्यान दीजे तो आप कैलिशिम लेंगे हरी सबजय खानी हो गया आपको जो भी हरी सबजय, हर तरह की सबजय, हरी- बिंडी होनी चाहिए, बहुत जो भी टोमेटों होने चाहिए, सारी सबजया आप अपनी डाएट में आड़ कीजें, वीक में आप जो भी सबजया दिन भर, मतलब कि आप रोज तो तीन सबजया तो आपको खानी ही पड़ेगी, मतलब कि आप सुबब ब्रेकपास में कोई सब जरूटी खाती है तो ओ एक, और जो आपका लंच का टाइम होता है, उसमें अगर आप सैलेड खाते हो तो आपकी हाइट इंक्रीज के लिए तो एक जर्क है, तो इस बात का ध्यान दे, और सबजया आपके बहुत इंपोर्टन होती है आपके हाइट ग्रोथ के लिए, अब आपके डाइट सही होगी तो आपकी हाइट भी आपके वेट के अकॉर्डिंग सही होगी, आपके एज के अकॉर्डिंग आपके हाइट सही होगी, मिस्टेक कहा होती है आपके हाइट इंक्रीज की, जब आप हाइट के इंक्रीज करने जाते हो तो आप भागते हो सप्लिमे के पीछे या फिर गोलिये के पीछे या फिर कोई भी मेडिसिन जो आयरवेदा की हो कोई भी हो उस मेडिसिन के पीछे भागते तो हो आप पर आपकी डाइट खराब होती तो बता मुझे आपके हैट इंक्रीज केसे होगी तो पहले आपकी डाइट सही करो डाइट सही होने त और मैं आप लोग को दावा करता हूँ, कि आपकी हाइट एक साल में, तो आपकी वेट का अकॉर्डिंग और आपकी एच का अकॉर्डिंग हो ही जाएगी, अगर आपकी डायेट सही है, मेरी हाइट भी बहुत कम थी, और वजन भी बहुत जादा था, बतलब कि मैं तो अनहेल कपड़ीज की होगी है उसका कारण है कि मेरा पोजन भ multi जादा था इसले तो फैट जाता है तो बाड़ी को बेधब सा करके जाता है पर बढ़ीको आप अगर अच्छी तरह किसे चट्रिट करोगे तो आपकी बाड़ी अच्छी होगी पर यह 새by पर मतलब मेर्या हाइड बढ़ चुकी है अब छूटी हो चुकी है तो मैं खुश हूँ कि मेरी हाइड बढ़ चुकी है कोई सप्लिमेंट नहीं कोई दवा नहीं और मेरी हाइड बढ़ चुकी मैं डायेट में खाता हूँ पनीर कैल्शियम के लिए पनीर खाता हूँ एक खाता हूँ एक बहु बेसिज़ पे 2-1 खाताओ पनीर 100 ग्राम कोशिश करताओ कि 100 ग्राम खाओ घर का होमेड बना वा पनीर कभी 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 टाइम नहीं होता है होमेड पनीर पनीर रोजी खाताओ तो पनीर को अपनी डाइट में आड कीजे दूद पीजे और आयरवेदा की मैं एक अच्छी चीज बताता हूँ आप लोगको अश्वगंदर डाल करके दूद पीजे, जिन लोगों को हाएट बड़ानी होती है, उनके लिए भी अच्चा होता है। हाइट इंक्रीज के लिए बहुत सारी सबजिया होती है पालक भी हाइट इंक्रीज के लिए बहुत अच्छी होती है क्योंकि पालक में भी क्यालिशियम होता है और हर एक सबजिया आप खाये जो भी नेचर से मिलता है वह आप खाये नट्स खाये आप और ग्रीन टी भी भिमार नहीं रहना होगा तो हा स्वाइट इंट के ऊपर आप विडियों बहुत पसंद आए होगी इस वीडियो से मैं साटिस्फाइब नहीं हो हाइट इंक्रिश के बारमे में और भी आप लोग को चीजह बताने वाला हो तो उस वीडियों का आप दब del सब्सक्राइब करके रखिए इस चानल को फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई